मैं हूँ अदिती त्यागी तो सोने के अंडे देने वाली मुर्गी की कहावत आपने सुनी होगी लेकिन क्या आपने सोना देने वाली गाएं के बारे में सुना है कुजरात के जुनागर कुशी विश्विद्याले की रिसर्च में ये बात सामने आई है कि गौमुत्र में औशदिये गुण ही नहीं पलकी सोना भी मिलता है आपको दिखाते हैं गौमुत्र का ये गोल्डन फॉर्मूला है क्या गौमुत्र में सोना होता है पौराणिक कथाओं में ये बात कही और सुनी जाती रही है लेकिन अब इस बात की पुश्टी विज्ञान भी कर रहा है गुजरात के जुनागर एग्रिकल्चर युनिवर्सिटी की रिसर्च में गौमुत्र में सोना मिला है युनिवर्सिटी के बायो टेकनोलोजी डेपार्टमेंट की फूड टेस्टिंग लेबरेटरी में ये रिसर्च किया गया है रिसर्च में गिर नसल की गाय के एक लीटर गौमुत्र में 10 से 30 मिलिग्राम सूना पाये जाने का दावा किया गया है बायो टेकनोलोजी डेपार्टमेंट ने रिसर्च के लिए क्रोमेटोग्राफी मास स्पेक्ट्रोमेट्री तक्नीक का इस्तमाल किया है टेस्ट के लिए गिर नसल की 400 गायों के सैंपल लिए गए इसमें बच्चे को जन्म न देने वाली गाय, प्रेगनेंट और दूद देने वाली गायों के सुबह शाम के गौमुत्र के नमूने लिए गए रिसर्च में पाया गया कि एक लिटर गौमुत्र में 10 से 30 मिलिग्राम सोना, 2 मिलिग्राम चांदी और 0.5 मिलिग्राम जस्ता ये सोना आयोनिक रूप में मिला, जो कि पानी में घुलनशील गोल्ड सॉल्ट है इस सोने को निकाला जा सकता है और केमिकल प्रक्रिया से उसे ठोस बनाया जा सकता है इस रिसर्च में गाय के अलावा उंट, भैस, भेड के यूरीन का भी परिक्षण किया गया था लेकिन गिर नसल की गायों के अलावा किसी में भी सोना पाये जाने के लक्षण नहीं मिले रिसर्च में ये भी दावा किया गया है कि गिर की गाये में सिर्फ सोना ही नहीं इक्क्यावन सो रसायनों की भी पहचान की गई जिसमें अंटी कैंसर, अंटी कोलेस्ट्रॉल, अंटी डाइबेटीज, अंटी एजिंग, अंटी ओबिसिटी के गुणवाले रसायन भी शामिल है जुनागर एग्रिकल्चरल युनिवरसिटी की फूट टेस्टिंग लैब एने बील से मानेता है डॉक्टर गोलकिया की ये टीम अब गिर नसल की गायों के अलावा 49 अलग अलग नसल की गायों के यूरीन पर रिसर्च करेंगी भारगो परी के साथ विरो रिपोर्ट जी मीडिया गिर